नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। यूपी TGT 2004 साल पेपर गृह विज्ञान का। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इससे पिछला प्रैक्टिस सेट या इससे पिछले जो है आप गृह विज्ञान के साल पेपर देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है, उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। तो वहां से पिछले जितने भी 2021 तक पेपर हुआ है उसका साल आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला इसमें क्वेश्चन है, शरीर के आंतरिक क्रियाओं को नियंत्रित करने वाले पदार्थ हैं। तो शरीर के जो आंतरिक क्रिया है उसको नियंत्रित करने वाले पदार्थ हैं कौन से हैं? तो उस पदार्थ को कहा जाता है विटामिन्स। क्वेश्चन नंबर दो है, हेरिंग, मैकरल, सालमन और सार्डिन मछलियों में पाए जाते हैं। तो इसमें पाया जाता है विटामिन ई पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर तीन है, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन द्वारा निम्नलिखित में से कौन खाद्य वर्ग की अनुशंसा की गई है? इसमें जो है ग्यारह खाद्य वर्ग की अनुशंसा की गई है। क्वेश्चन नंबर चार है, त्वचा झुर्रियां युक्त एवं उनका पीला रंग होना लक्षण प्रदर्शित करता है। तो ये प्रदर्शित करता है किसका? कुपोषण का। इसका राइट आंसर ए सही होगा, कुपोषण। क्वेश्चन नंबर पाँच है, दूध तथा दूध से निर्मित भोज्य पदार्थ मांस, मछली, अंडा, दालें, चना, सोयाबीन, सूखी सेम, मटर, मूंगफली, तिलहन, अनाज, मेवे आदि होते हैं। तो ये सब क्या होते हैं? तो ये जो है शरीर के निर्माणक भोज्य पदार्थ होते हैं। क्वेश्चन नंबर छः है, एक से तीन वर्ष, चार से छः वर्ष के बालक के लिए आईसीएमआर द्वारा कितनी कैलोरी ऊर्जा दैनिक निर्धारित की गई है? तो ये निर्धारित की गई दैनिक जो है क्रमशः बारह सौ तथा पंद्रह सौ कैलोरी। क्वेश्चन नंबर सात है, जल द्वारा पकाने की विधि को कितने भागों में बांटा गया है? तो ये जो है उबालना, धीरे धीरे उबालना तथा धीमी आग पर पकाना, तीन तीन भाग है इसके। क्वेश्चन नंबर आठ है, नीचे के बर्तन में पानी डालकर तथा ऊपर छलनी या कोई कपड़ा बांधकर खाद्य पदार्थ को रखा जाता है जिसे कहते हैं। तो इसको कहा जाता है वाष्प द्वारा पकाने की प्रत्यक्ष विधि। क्वेश्चन नंबर नौ है, प्राणिज भोज्य प्राणिज भोज्य पदार्थों और वनस्पति भोज्य पदार्थों द्वारा प्राप्त होता है। तो ये प्राप्त होता है क्या? प्रोटीन प्राप्त होता है। क्वेश्चन नंबर दस है, भोज्य पदार्थों में मिलावट से होते हैं। तो भोज्य पदार्थों में मिलावट से क्या होता है? कुपोषण होता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भूजने तथा सेकने का प्रयोग किस विधि में किया जाता है? तो वायु द्वारा पकाने की विधि में। क्वेश्चन नंबर बारह है, रेफ्रिजरेटर में शुक्राणु की वृद्धि चालीस डिग्री से नीचे क्या होगी? रुक जाती है। इसका राइट आंसर दो नंबर होगा, रुक जाती है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, अंडा तथा दूध सुरक्षित रहते हैं। तो ये सुरक्षित रहते हैं पैंतीस से चालीस डिग्री फारेनहाइट पर। क्वेश्चन नंबर चौदह है, बोतलों द्वारा फलों के संरक्षण के लिए आवश्यक नहीं है। क्या आवश्यक नहीं है? उसमें सांद्र गंधक का अम्ल मिलाना। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, भंडार गृह में नमी होने पर डिब्बों को रखने के पूर्व क्या करना चाहिए? तो क्या करना चाहिए? तेल युक्त जो है वस्त्र उसके चारों ओर रगड़ देना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सोलह है, स्ट्रॉबेरी या चेरी जैम को जमाने के लिए उसमें मिलाया जाता है। तो उसमें क्या मिलाया जाता है? तो नींबू का रस उसमें मिलाया जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, बाल कल्याण सेवाओं में स्वास्थ्य निरीक्षक, जन स्वास्थ्य नर्स तथा चिकित्सा अधिकारी के संपर्क स्थापित करने में किसका सहयोग प्रमुख है? तो ये प्रमुख होता है किसका? सहायक नर्स मिडवाइफ, जिसको एएनएम बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, वायरस द्वारा शिशुओं में होने वाला सामान्य छूत है। तो सामान्य छूत है वह है मी, measles, German measles, chicken pox या चेचक या उपरोक्त सभी। तो इसमें सभी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, डिप्थीरिया के परिणाम होते हैं। तो डिप्थीरिया के परिणाम क्या होते हैं? तो इसमें हो जाएगा बेसिली के कारण गले में भूरी झिल्ली बन जाना, हृदय तथा गुर्दों को प्रभावित करना, टॉक्सिन द्वारा स्नायु तंत्र पर प्रभाव पड़ने से लकवा होना, उपरोक्त सभी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस है, कुष्ठ रोग के लक्षण है। तो कुष्ठ रोग के क्या लक्षण हैं? संवेदन के अनुभूति को समाप्त हो जाना, नाड़ियाँ बढ़ जाना तथा कोमल हो जाना, त्वचा पर बड़ी ग्रंथियाँ तथा फोड़े होना, उपयुक्त सभी। तो उपरोक्त सभी हो जाएगा इसमें सही आंसर। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, मलेरिया होता है। तो मलेरिया होता है मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से। क्वेश्चन नंबर बाईस है, पशुओं से मनुष्य तक पहुंचने वाला छूत रोग है। तो वह छूत रोग कौन सा है? हाइड्रोफोबिया, इसका ये सही होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, निम्नलिखित में से कौन सा आहारीय चिकित्सा उद्देश्य है? तो इसमें जो है उपरोक्त सभी सही हैगा। पाचन तंत्र के कष्टों को देखते हुए सरल, सौम्य तथा सुपाच्य आहार प्रदान करना, रुग्णावस्था में भी उच्च पोषक स्तर की निरंतर आपूर्ति करना, शरीर के प्रभावित अंगों को पर्याप्त विश्राम प्रदान करना, <coughs> सभी हो जाएगा इसमें। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, उच्च प्रोटीन युक्त आहार में प्रतिदिन प्रोटीन देना चाहिए। तो प्रतिदिन प्रोटीन देना चाहिए, <clears throat> इसमें आपका हो जाएगा सौ से एक सौ पच्चीस ग्राम। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, ज्वार से पीड़ित व्यक्ति ज्वार से पीड़ित वयस्क व्यक्ति के आहार में कितने कैलोरी देना चाहिए? तो इसमें जो है कम से कम सत्ताईस सौ कैलोरी देना चाहिए। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, अर्धसूत्री कोशिका का विभाजन होता है। अर्धसूत्री कोशिका विभाजन होते हैं तो ये होते हैं मानव शरीर के प्रजनन तंत्र में। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, मस्तिष्क तथा रीढ़ रज्जु में पाई जाने वाली ऊर्जा कहलाते हैं। तो क्या कहलाते हैं? स्नायु उत्तक कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, अस्थि पंजर के कौन प्रमुख भाग नहीं है? तो अस्थि पंजर के कौन प्रमुख भाग नहीं है ये है पूछा जा रहा है, तो वह है रक्त कण। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, मेरुदंड कोश पसलिया तथा उरोस्थि है। तो ये उरोस्थि है, इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, यानी दो नंबर धड़ की अस्थियां। क्वेश्चन नंबर तीस है, स्वस्थ शरीर में पेशियां सदा ही थोड़ी कसावट की स्थिति में रहती है ताकि प्रत्येक समय क्रिया के लिए तत्पर है, यह तत्परता कहलाती है। क्या कहलाती है? इसको कहा जाता है मसल टोन। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, वैसी पेशियां जो नितंब या मांसल भाग बनाती है तथा फीमर से जुड़कर नितंब जोड़ का फैलाव करती है वे कहलाती है। तो वे कहलाती है ट्राइसेप्स। ट्राइसेप्स। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, पसलियों के बीच में स्थित जो पसलियां उसे श्वसन के ऊपर उठाती है वह कहलाती है। तो वह क्या कहलाती है? इंटरकोस्टल्स। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, प्रति घन मिमी रक्त में लाल रक्त कणों की संख्या होती है। तो ये संख्या होती है पचास लाख। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, रक्त पट्टिकाओं का कार्य होता है। तो रक्त पट्टिकाओं का कार्य क्या होता है? तो चोट लगने पर रक्त को जमाना। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, आमाशय के पीछे तथा उदर के ऊपरी बाएं कोने में जो बड़ी लसिका ग्रंथि के समान होता है उसे कहते हैं। तो उसको कहा जाता है तिल्ली कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, वैसा तंत्र जो भोजन का अवशोषण कर उसे रक्त कोषों के लिए उपयोगी बनाता है उसे कहते हैं। तो उसको कहा जाता है पाचन तंत्र। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, छः महीने से दो वर्ष के बीच के बच्चों का अस्थायी दांतों की संख्या होती है। तो अस्थायी दांतों की संख्या कितनी होती है? बीस होती है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, सबसे बड़ी ग्रंथि जिसका भार डेढ़ किलोग्राम तथा कोमल लाल होता है, जो अमाशय के ऊपरी भाग में दाईं तरफ उदर पेट के नीचे होता है, कहलाता है। तो उसको कहा जाता है यकृत कहा जाता है, लीवर। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, एंजाइम्स जो पके स्टार्च को माल्टोज में बदलता है तथा लार में रहता है, तो इसको क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है टाइलिन, ये टाइलिन होता है। क्वेश्चन नंबर चालीस है, श्वसन तंत्र में निम्नलिखित में से कौन गलत है? इसमें गलत पूछा है तो इसमें जो है उपरोक्त सभी गलत है श्वसन तंत्र से। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, श्वसन की क्रिया एक मिनट में होती है। तो श्वसन क्रिया एक मिनट में अट्ठारह बार होती है।
क्वेश्चन नंबर बयालीस है, जब किसी कारण से फेफड़ों तथा ऑक्सीजन नहीं पहुंचती है तथा ऊतक को ऑक्सीजन नहीं मिल पाती है तो उस स्थिति को कहते हैं, तो उस स्थिति को क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है एस्फिक्सिया कहा जाता है, एस्फिक्सिया। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, microwave oven cooker vacuum cleaner कार्य सरलीकरण के हैं, तो ये सरलीकरण के हैं, नए क्रांतिकारी समान है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, गृह सज्जा के विभिन्न अंग कौन नहीं है? तो गृह सज्जा के विभिन्न अंग कौन नहीं है ये पूछा जा रहा है। तो घरों तथा कमरों में भेड़ बकरियां रखना। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, सजावटी नमूने में रचनात्मक नमूनों के किस भाग को सुंदर बनाया जाता है? तो ये बनाया जाता है ऊपर भाग को। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, पर्दा हमेशा लगाना चाहिए। पर्दा हमेशा लगाना चाहिए मोटा तथा पूरे दरवाजे एवं खिड़कियों पर। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, समय व्यवस्थापन की योजना के सफल होने से सफल होने से संतोषजनक पारिवारिक लक्ष्य एवं मानसिक संतुष्टि दोनों होते हैं। तीसरा सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, किस उपकरण में तैयार खाद्य पदार्थों को वायुमंडल के ताप से कम ताप पर खराब होने से बचाया जाता है? ये बचाया जाता है रेफ्रिजरेटर द्वारा। क्वेश्चन नंबर उनचास है, अपने परिवार, समाज तथा राष्ट्र हित हेतु अपनी क्षमताओं को संपूर्ण उपयोग कर मानव जाति का कल्याण कर सकता है, तो वह है स्वस्थ व्यक्ति। क्वेश्चन नंबर पचास है, विभिन्न स्वयंसेवी संस्थाएं सामुदायिक स्वास्थ्य उत्थान हेतु कौन-कौन कार्यरत है? तो ये कार्यरत है, इनमें से सभी हो जाएगा। भारतीय रेड क्रॉस समाज एवं भारत सेवक समाज, Kasturba memorial fund and Hind कुष्ठ निवारण संघ, भारतीय बाल कल्याण परिषद एवं अखिल भारतीय नेत्रहीन उन्मूलन समाज, सभी होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, पर्यावरण के अजैविक घटक हैं। तो पर्यावरण के अजैविक घटक हैं कौन सा? तो वह है आसपास की वायु, जल, स्थल, उपयुक्त सभी इसमें आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बावन है, वातावरण में कौन सी गैस मुक्त अवस्था में स्वपोषियों के विकास के कारण हुआ है? तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑक्सीजन। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, ओजोन के स्तर किसके हानिकारक प्रभाव से हमारी रक्षा करते हैं? तो वह है पराबैंगनी किरणें की। क्वेश्चन नंबर चौवन है, पृथ्वी पर जीवों की उत्पत्ति कितने वर्ष पूर्व हुई थी? तो ये हुई थी चार अरब वर्ष पूर्व। क्वेश्चन नंबर पचपन है, प्लास्टिक किस प्रकार का अपशिष्ट है? तो प्लास्टिक जो है एक प्रकार का जैव एवं निम्नकरणीय अवशिष्ट है। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, वैसे विष जो बिना अंगों को जलाए ही विषाक्त लक्षण उत्पन्न करते हैं जैसे तूतिया, वे कहलाते हैं, तो उसको कहा जाता है उदाहक विष। क्वेश्चन नंबर संतावन है, कार्बोलिक अम्ल का पान करने पर रोगी को निम्नलिखित में से क्या करना चाहिए?
क्या करना चाहिए? तो इसमें आपका जो है राइट आंसर होगा ए, वमन नहीं करना चाहिए और चूने के पानी के अंडे की सफ़ेदी की तरह जो है वमन और चूने के पानी की तरह जो है सफ़ेदी मिलाना चाहिए। इसमें ये आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, रेडियस तथा अल्ना अस्थियां भंग होने पर उसे स्थिर होने के लिए प्रयोग करना चाहिए। तो उसे प्रयोग करना चाहिए खपच्चियों का, ये सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, मानसिक विकास होता है। तो मानसिक विकास होता है नियमित एवं क्रमबद्ध रूप से। क्वेश्चन नंबर साठ है, किस काल में बालक अधिकांश बातें घर वालों के अनुकरण द्वारा सीखता है? तो ये सीखता है शैशवावस्था में। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, बच्चों के अस्थायी दांत कब से निकलने लगते हैं? तो बच्चों के जो अस्थायी दांत हैं वह निकलने लगते हैं चार वर्ष की उम्र से। क्वेश्चन नंबर बासठ है, बारह से अठारह वर्ष की आयु का काल कहलाता है। तो इसको कहा जाता है किशोरा अवस्था। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, विकास के क्षेत्रों में गृह विज्ञान का योगदान है। तो इसमें आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी है, पारिवारिक स्तर, उत्थान, स्वास्थ्य तथा पोषण क्षेत्र में, रोजगार, परिवार कल्याण क्षेत्र में, बाल शिक्षा तथा स्त्री शिक्षा के क्षेत्र में, सभी होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, राष्ट्रीय महिला आयोग संबंधी यह नया अधिनियम बना। तो ये अधिनियम बना था उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, भारतीय संविधान के किस भाग में कहा गया है कि राज्य को ऐसी व्यवस्था करनी चाहिए जिसमें स्त्रियों तथा बच्चों के स्वास्थ्य और शक्ति का दुरुपयोग नहीं हो? तो इसमें आपका राइट आंसर दूसरा से राज्य के नीति निर्देशक तत्व में। क्वेश्चन नंबर छाछठ है, भारत में कब तथा कहाँ सर्वप्रथम स्कूलों में गृह विज्ञान पढ़ाने का प्रावधान हुआ है? ये प्रावधान हुआ है सन उन्नीस सौ अड़तालीस में मद्रास में। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, सर्वप्रथम कहाँ तथा किस उच्च विद्यालय में गृह विज्ञान को शिक्षण विषय के रूप में सम्मिलित किया गया है? तो ये सम्मिलित किया गया है महारानी बालिका उच्च विद्यालय बड़ौदा गुजरात में। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, किस पुरुष ने सर्वप्रथम गृह विज्ञान में पीएचडी की उपाधि प्राप्त की थी? तो उस पुरुष का नाम है डॉक्टर के एन चंद्रशेखर।
क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, वह प्रथम भारतीय पुरुष जिसने गृह विज्ञान में पीएचडी कर राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय पूसा समस्तीपुर बिहार में गृह विज्ञान संकाय के डीन पद पर कार्य किया। तो इसमें आपका हो जाएगा doctor K N Chandrashekhar. Question number सत्तर है, व्यक्तिगत समस्याओं के साथ साथ राष्ट्रीय समस्याओं के निदान जैसे जनसंख्या वृद्धि रोग, चेचक, मलेरिया उन्मूलन, पर्यावरण सुरक्षा, सिंचाई एवं दवा वितरण, वयस्क शिक्षा, जन शिक्षा, पोषण संबंधी समस्याएं, स्त्री शिक्षा, टीकाकरण, जनमत आदि पहुंचाना उद्देश्य है। तो इसका उद्देश्य है औपचारिक तथा अनौपचारिक दोनों शिक्षाओं का, शिक्षाओं के। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, गृह विज्ञान का अर्थ है। तो गृह विज्ञान का अर्थ होता है अपने संसाधनों का प्रबंध करने की कला। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, किसी वस्तु की कार्य प्रणाली को बताना ही क्या है? प्रतिपादन है। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, संचार की वैसी विधि प्रदर्शनी का आयोजन जिसमें दिखाए गए यंत्रों में से किसी को जानकारी अच्छी तरह से दी जा सकती है कहलाती है। तो वह कहलाती है प्रदर्शनी का आयोजन। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, वर्तमान आय का वर्तमान उपभोग व्यय पर अधिक्य को बचत कहा जाता है, यह उक्ति है। तो यह उक्ति है कीन्स की। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, बालोपहार योजना, बाल विकास फंड योजना किस बैंक संस्थाओं के अंतर्गत कार्य कर रही है? तो ये कार्य कर रही है जीवन बीमा निगम तथा भारतीय यूनिट ट्रस्ट पर। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, बैंक के खातों के प्रकार हैं। तो बैंक के खातों के प्रकार हैं, इनमें से सभी बचत खाता, आवर्ती खाता, निश्चित अवधि खा, जमा खाता या चालू खाता, सभी होगा इसमें आंसर। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, घी, मक्खन, खाद्य तेल, शहद, दालें, मसाले, आटा तथा बेसन उत्पाद का प्रमाणन चिन्ह होते हैं। ये होते हैं एक मार्क। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, निर्णय करने में उन उद्देश्यों का अस्तित्व निहित है जिनके प्रति उसका प्रतिस्थापन किया गया है, यह किसकी उक्ति है? यह युक्ति है डी वुड्स थॉमस का। किसका है? डी वुड्स थॉमस का। क्वेश्चन नंबर उन्यासी है, समानुपातिक प्रभाव के नियामक हैं। समानुपातिक प्रभाव के नियामक है, तो यह है रेखा दूरी तथा माप का प्रभाव। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, गंदे कपड़ों पर साबुन की टिकिया के स्थान पर साबुन का चूर्ण या विरंजक का प्रयोग होता है, तो ये प्रयोग होता है श्रेयस्कर होता है। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, छः से बारह वर्ष तक के काल को कहते हैं, तो इसको कहा जाता है बाल्यावस्था।
क्वेश्चन नंबर बयासी है, किस अवस्था में यौन परिपक्वता के कारण बालक के शरीर में अनेक परिवर्तन होते हैं? तो वह होता है किशोरावस्था के समय। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, जन्म के समय शिशु के सिर की लंबाई पूरे शरीर की लंबाई की कितनी होती है? तो ये होती है एक चौथाई। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, शिशु पालन एवं समाजीकरण की प्रक्रिया का संबंध होता है। तो ये संबंध होता है विभिन्न साधनों या संस्थाओं से। क्वेश्चन नंबर पचासी है, सामाजिक स्तरीकरण तथा सामाजिक विभाग से संबंधित है, तो वह है जाति। क्वेश्चन नंबर छियासी है, किस अवस्था में बालक की विद्यालय अंतःक्रियाएं परिवार की अपेक्षा अधिक हो जाती है? तो वह है ग्यारह से बारह वर्ष की अवस्था में। क्वेश्चन नंबर सत्तासी है, शिशुशाला में दिनचर्या का आरंभ बच्चों द्वारा होता है, ये होता है प्रार्थना गीत के साथ। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी है, जहां पति पत्नी एवं बच्चे ही मात्र एक साथ मिलजुल कर एक छत के नीचे रहकर एक ही रसोई में खाना पकाते तथा खाते हैं उसे कहते हैं, तो उसको कहा जाता है व्यक्तिगत परिवार। क्वेश्चन नंबर नवासी है, यह वह किसका कथन है? वह किसका कथन है? संयुक्त परिवार में दाम्पत्य प्रेम के विकास का अवसर कम प्राप्त होता है। तो ये कथन किसका है? तो ये कथन है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, परिधान के नमूनों की रचना में रेखाओं, आकार, रंग, बनावट आदि को व्यवस्थित करने के लिए भी करने के लिए भी क्या होना चाहिए? कला के अनुभूत सिद्धांतों का सहारा लेना चाहिए। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, सीधी आड़ी खड़ी तिरछी रेखाओं वाले नमूने रेखाओं की विभिन्न दिशाओं में बनाकर तैयार किए जाते हैं जो कहलाते हैं, तो इसको कहा जाता है भूमिगत विन्यास वाले। क्वेश्चन नंबर बानवे है, परिधान का रंग रूप और आकार खिलता है, तो ये खिलता है उचित तथा अच्छे अनुपात में। क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, किसके लिए परिधान रचना में रंग रेखा, आकृति तथा अलंकरण में पुनरावृत्ति, स्तरीकरण तथा विकिरण का प्रयोग करना चाहिए? तो ये प्रयोग करना चाहिए लय। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, किस स्केल में कोई भी व्यक्ति अपनी पोशाक या पहनावे के औचित्य का मूल्यांकन कर सकता है? तो ये कर सकता है इन सभी पर, संतुलन और लय, समानुपात, अनुरूपता, सभी सही है इसमें। क्वेश्चन नंबर पंचानवे है, चूषण विधि द्वारा किस प्रकार के वस्त्रों की धुलाई की जाती है? तो यह वस्त्र है भारी वस्त्रों की। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, कपड़े की देखरेख करना प्रमुख कर्तव्यों में से एक है, तो वह है गृहिणी के।
क्वेश्चन नंबर संतानवे है, निम्नलिखित में से कौन से वस्त्रों की देखरेख एवं एहतियात के लिए आवश्यक नहीं है? तो वह है अनुचित ढंग से प्रयोग में लाना। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है, प्रकाशित तंतु है। तो प्रकाशित तंतु है क्या है? तो एक प्रकार का कपास है, प्राकृतिक तंतु कपास को कहा जाता है। नमीयुक्त वस्त्रों पर लग जाती है, क्या लग जाती है? तो वह है फफूंदी, फंगस जिसको बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर सौ है, जल की कठोरता कितने प्रकार की होती है? तो जल की कठोरता जो है चार प्रकार की होती है, सॉरी चार नहीं, दो प्रकार की होती है। जल की कठोरता दो प्रकार की होती है, एक अस्थायी कठोरता, एक अस्थायी। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक है, चाय के धब्बे किस वर्ग में आते हैं? चाय के धब्बे, तो ये जो है वनस्पत धब्बे है। क्वेश्चन नंबर एक सौ दो है, प्राणिज रेशा है। तो प्राणिज रेशा क्या है? तो एक प्रकार का रेशम होता है ये। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन है, विनाइलडोल क्लोराइड से बनता है, तो इससे क्या बनता है? तो टेरिलीन बनता है, टेरिलीन का निर्माण होता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ चार है, रेशम की निम्नलिखित विशेषताओं में से कौन सा गलत है? तो गलत इसमें बताना है, तो दूसरा वाला पॉइंट गलत है, इसकी विशिष्ट गुरुत्व दो दशमलव पाँच होता है, ये गलत है। क्वेश्चन नंबर एक सौ पाँच है, धुलाई की विभिन्न विधियों में गलत है, तो इसमें हो जाएगा पटक कर, ये गलत विधि है धुलाई का। क्वेश्चन नंबर एक सौ छः है, चिकनाई अवशोषक विधि में प्रयुक्त नहीं होते हैं, तो इसमें प्रयुक्त नहीं होते वह है पेट्रोल। क्वेश्चन नंबर एक सौ सात है, परिधान की शैली कैसी होनी चाहिए? परिधान की शैली कैसी होनी चाहिए? तो ये जीवन शैली से मेल खाती वैसी होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ आठ है, किसमें सहयोग, त्याग, अनुकूलता तथा प्रतिस्पर्धा आदि सामाजिक गुणों को अर्जित किया जाता है? तो ये किया जाता है खेल में। क्वेश्चन नंबर एक सौ नौ है, अपने देश का सुयोग्य नागरिक बनने तथा अपने सामाजिक तथा पारिवारिक दायित्वों को सफलतापूर्वक निभाने के आवश्यक गुण तथा क्षमताएं विकसित करने में महत्वपूर्ण भूमिका कौन निभाता है? तो ये निभाता है स्कूल। क्वेश्चन नंबर एक सौ दस है, परिवार की सफलता की कुंजी है। परिवार की सफलता की कुंजी क्या है? तो वह है सफल दाम्पत्य समायोजन। क्वेश्चन नंबर एक सौ ग्यारह है, आर्थिक दृष्टिकोण से संयुक्त परिवार के लाभ हैं। तो आर्थिक दृष्टिकोण से संयुक्त परिवार के लाभ है तो वह है उपरोक्त सभी इसमें मितव्ययिता और भूमि विखंडन से बचाव, श्रम विभाजन एवं उत्पादन में सुविधा, संपत्ति एवं समाजवादी वितरण। क्वेश्चन नंबर एक सौ बारह है, संयुक्त परिवार के सामाजिक लाभ हैं। तो संयुक्त परिवार के सामाजिक लाभ है क्या है? तो वह है इसमें सभी होगा, इसमें सामाजिक सुरक्षा एवं परमार्थ की भावना, सामाजिक नियंत्रण एवं परंपराओं की सुरक्षा, बच्चों का उचित पालन पोषण एवं मनोरंजन, सभी हो जाएगा इसमें आंसर।
क्वेश्चन नंबर 113 है, संयुक्त परिवार के दोष निम्नलिखित में से कौन सही है? संयुक्त परिवार के दोष पूछा जा रहा है कौन सा सही है। इसमें भी चा, सभी चारों इसमें दोष सही है। व्यक्तिगत आर्थिक निर्भरता की कमी एवं आलसी व्यक्तियों की वृद्धि, निर्धनता सामान्य तथा बच्चों के व्यक्तिगत विकास में बाधक एवं गंदी आदतों का विकास, द्वेष एवं तनाव केंद्र एवं गोपनीयता स्थानों का अभाव। क्वेश्चन नंबर 114 है, कला के मूलभूत सिद्धांत है। कला के मूलभूत सिद्धांत है, इसके हो जाएगा, इसमें उपयुक्त सभी है, अनुपात, अनुरूपता, लय और संतुलन, सबल और व्यक्तिगत। क्वेश्चन नंबर 115 है, किसी व्यक्ति को व्यक्तिगत रूप से जानने से पहले सबसे पहला प्रभाव जो पड़ता है वह होता है, तो वह है उसके परिधानों से। क्वेश्चन नंबर 116 है, संतुलन से परिधान में आता है, तो संतुलन से परिधान में क्या आता है, तो वह है विश्रामदायक भाव। क्वेश्चन नंबर 117 है, एक तंतुक रेशा है। एक तंतुक रेशा क्या है, तो यह जो एक प्रकार का क्या होता है, रेशम होता है। क्वेश्चन नंबर 118 है, प्लैकेट कहते हैं, प्लैकेट कहते हैं किसको, बटन की पट्टी को। क्वेश्चन नंबर 119 है, कौन से मानवीकृत रेशे नहीं है, तो वह है हेम्प। क्वेश्चन नंबर 120 है, रेशम है, तो रेशम क्या है, तो रेशम एक प्रकार का प्राकृतिक रेशा है। क्वेश्चन नंबर 121 है, अत्यधिक ज्वलनशील रासायनिक विलायक जो सूखी धुलाई के लिए प्रयुक्त होता है, तो वह है पेट्रोल। क्वेश्चन नंबर 122 है, डायटिशियन पाककला, सिलाई, हस्तशिल्प आदि में रोजगार प्राप्त करती हैं, ये है गृह विज्ञान के स्नातक छात्राएं। क्वेश्चन नंबर 123 है, महिला शिक्षा निधि की स्थापना कब तथा कहाँ द्वितीय अधिवेशन में हुई? ये हुई थी सन 1928 दिल्ली में। क्वेश्चन नंबर 124 है, व्यक्तिगत प्रणाली को संचार के लिए उपयोग में लाया जाता है, तो ये लाया जाता है व्यक्तिगत रूप से मिलकर, व्यक्तिगत पत्र लेकर, दोनों सही होगा, तीसरा इसमें ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 125 है और अंतिम क्वेश्चन है, एक प्रकार की शिक्षा जिसका उद्देश्य मनुष्यों के मानसिक दृष्टिकोण तथा पद्धति में परिवर्तन लाना कहलाता है, तो ये कहलाता है संचार। तो ये था आपका TGT गृह विज्ञान 2004 का साल पेपर। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।